नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, मैं नवीन कुमार अपने चैनल लैंग्वेज ऑफ planets में आपका स्वागत करता हूँ। आज हम ज्योतिष के एक ऐसे मुख्य सूत्र पर चर्चा करेंगे जो इंसान के जीवन में परेशानियों की भरमार कर देने के लिए काफी है। दोस्तों, आज के वर्तमान के जीवन में देखने को मिल रहा है कि बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं, युवा ऐसे हैं जिनकी शादियाँ नहीं हो पा रही हैं। शादियों में लगातार देर हो रही है, चाहे वो लड़की हो चाहे वो लड़का हो। शादियों में अच्छे रिश्ते न मिल पाना, बढ़ती हुई डिमांड अर्थात बढ़ती हुई इच्छाएँ, लड़कियाँ चाहती हैं कि हमें ऐसा लड़का मिले और लड़के चाहते हैं कि हमें ऐसी लड़की मिले। तो इन सब चीज़ों के मद्देनज़र लगातार शादियों में देर होती दिखाई दे रही है। तीस तीस, इकतीस इकतीस, बत्तीस बत्तीस साल तक भी बच्चों की शादियाँ नहीं हो पा रही हैं। जैसे तैसे कोई अच्छा रिश्ता मिलता है या कोई बच्चे अपनी मर्जी से लव मैरिज कर लेते हैं, जैसे तैसे शादी की बात आगे बढ़ती है। लेकिन बड़ी संख्या में वर्तमान में आज की तारीख में यह भी देखने को मिल रहा है कि शादी के कुछ ही समय बाद मामला तलाक तक पहुँचता दिखाई देता है। एक दूसरे के साथ एडजस्टमेंट नहीं हो पाती है और मामला जो है वो बिल्कुल निश्चित तौर से डिटैचमेंट का हो जाता है, अलग अलगाव का हो जाता है कि अब एक साथ नहीं रहना। दोस्तों, ज्योतिष में कौन सी वो स्थितियाँ हैं जो निश्चित तौर से जीवन साथी के साथ डिटैचमेंट की कारक मानी जाती हैं, या ये कहा जाए कि यदि ये स्थितियाँ जन्म कुंडली के अंदर बनी हुई हैं तो जीवन में कभी ना कभी ऐसी स्थिति जरूर आ जाती है कि जातक को अपने जीवन साथी के साथ अलगाव होने लगता है या वो डिटैच होने लगता है। दोस्तों, जन्म कुंडली में सप्तम स्थान और सप्तम स्थान के स्वामी से हम विवाह की गणना करते हैं। जन्म कुंडली में लड़कों की कुंडली में शुक्र विवाह का कारक ग्रह है। इसी तरह से लड़कियों की कुंडली में सप्तम स्थान और सप्तम स्थान के स्वामी से हम विवाह की गणना करते हैं, लेकिन विवाह का कारक ग्रह बृहस्पति होता है।
अब यदि जन्म कुंडली में सप्तम स्थान का स्वामी यदि कुंडली के दूसरे भाव के स्वामी के साथ या कुंडली के छठे भाव के स्वामी के साथ या कुंडली के आठवें भाव के स्वामी के साथ और या कुंडली के बारहवें भाव के स्वामी के साथ किसी भी प्रकार से संबंध में होता है, या तो एक दूसरे के साथ बैठे हों या इन ग्रहों की सप्तम स्थान के स्वामी पर दृष्टि पड़ रही हो और वो स्वाभाविक रूप से पाप ग्रह हो, तो निश्चित तौर से विवाह के बाद दोनों लोगों में अलगाव की स्थिति बनते देखी जाती है। अब मान लीजिए कि कुंड, मेष लग्न की कुंडली है और कुंडली के सातवें स्थान का स्वामी शुक्र होता है और कुंडली के दूसरे स्थान का स्वामी भी शुक्र होता है। अब यदि तुला राशि को छोड़कर, तुला राशि का स्वामी होकर शुक्र यदि अपनी दूसरी राशि में बैठ जाता है, वृष राशि में, अर्थात तुला राशि राशि से अष्टम होने के कारण भी विवाह में कई बार परेशानियाँ, अलगाव देखने को मिलता है, क्योंकि कुंडली के दूसरे भाव में बैठने पर कुंडली के सप्तम स्थान से शुक्र का षडाष्टक संबंध बन जाता है। बिल्कुल यही स्थिति कुंडली के बारहवें भाव के साथ भी होती है। बिल्कुल यही स्थिति कुंडली के छठे भाव के साथ भी होती है। यदि सप्तमेश कुंडली के छठे भाव से संबंध बनाता है तो अपने हानि स्थान से संबंध बनाता है, अर्थात विवाह को किसी न किसी प्रकार की हानि पहुंचाता है। यदि कुंडली के सप्तम स्थान का स्वामी पीड़ाओं के स्थान, मृत्यु स्थान, अष्टम स्थान से संबंध बनाता है तो भी जातक को जीवन में कभी न कभी अलगाव की स्थिति का सामना करना ही पड़ता है। ये सप्तम स्थान का स्वामी यदि किसी भी प्रकार से पाप प्रभाव में है या सप्तम स्थान पर पाप प्रभाव है या सप्तम स्थान का स्वामी कुंडली के दूसरे, छठे, आठवें और बारहवें भाव के साथ के के स्वामियों के साथ संबंध में है, तो निश्चित तौर से विवाह से पहले इन परेशानियों के उपाय कर लेने चाहिए।
दोस्तों, ये परेशानियाँ जीवन में ज़रूर आती हैं और इस तरह की एक डिटैचमेंट की प्रक्रिया या ये कहा जाए कि जीवन साथी के व्यवहार से असंतुष्टि निश्चित तौर से पैदा हो जाती है। यदि किसी भी जातक की जन्म कुंडली में इस तरह की स्थिति हो तो पहले किसी अच्छे ज्योतिष विद्वान से सलाह करके इसके उपाय कर लें। ये स्थिति और ज़्यादा तब हो जाती है, खतरनाक ये और ज़्यादा हो जाती है जबकि लड़के की कुंडली में शुक्र भी पीड़ित हो, कुंडली के सातवें भाव का स्वामी भी पीड़ित हो और कुंडली का सप्तम स्थान भी पीड़ित हो। हंड्रेड परसेंट तलाक के चांसेस बन जाते हैं। इसी तरह से लड़की की कुंडली में यदि सप्तम स्थान सप्तम स्थान का स्वामी और देवगुरु बृहस्पति पीड़ित हैं तो ये निश्चित तौर से दोनों को अलग कर देने की ग्रह स्थिति बनती है। तो दोस्तों, सदैव इस बात को याद रखें कि यदि किसी भी युवक या युवती की कुंडली में सप्तम स्थान कुंडली में पाप प्रभाव में आ रहा है या कुंडली के ऐसे भावों के साथ उसका संयोजन हो रहा है जो अच्छे नहीं कहे जाते, या ये कहा जाए कि जो कुंडली में सप्तम स्थान से षडाष्टक योग बना रहे हो या बारहवें का योग बना रहे हो या कुंडली के आठवें भाव से योग बना रहे हो, ये अच्छे नहीं कहे जाते। इसके उपाय नितांत ज़रूरी हैं। पहले इसका उपाय करें, उसके पश्चात शादी के बारे में विचार करें। तो दोस्तों, यदि सप्तम स्थान के संबंधों को विच्छेद करने वाली इस ग्रह स्थिति से संबंधित जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ इसे शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद दोस्तों।